नारायण नारायण दोस्तों, मारे हैं भैया मोहे मारे भौजाई, मारे हैं भैया मोहे मारे भौजाई, आयत का क्षेत्रफल इज इक्वल्स टू लंबाई इंटू चौड़ाई। आप सोच रहे होंगे आज मैं आपको ये क्या सुना रही हूँ, लंबाई इंटू चौड़ाई। हाँ दोस्तों, गणित एक ऐसा है कि जिसकी जो आपके समझ में आ गया तो ठीक है, नहीं तो आप गोल गोल घूमते ही रह जाएँगे। तो गणित समझने के लिए सबसे पहले हमें दो, two into two is equals to four समझना ज़रूरी है। ये नहीं कि हम छलांग लगाकर ट्रिग्नोमेट्री और ज्योमेट्री तक पहुँच जाएं और हम सोचें कि हम सब कुछ सीख जाएंगे। आप सोच रहे होंगे आज मैं आपको ये सब क्या बातें बता रही हूँ। दोस्तों, मैं आपको एक छोटी सी घटना के थ्रू ये बात बताना चाह रही थी कि एक एक शहर था, उसके पास दस किलोमीटर दूरी पर एक मंदिर बना हुआ था और वो मंदिर बहुत भव्य बना हुआ था। उस शहर में एक नवयुवक जॉब करने आया। अब वो, वो उस मंदिर को देखकर वो उसका बहुत मन करता था उस मंदिर में जाने को, पर रोज़ किसी न किसी बहाने से टल जाता था। कभी वो सोचता था, क्योंकि उस मंदिर में जाने के लिए सीढ़ियाँ थी, उसको पैदल जाना पड़ता था और बीच में थोड़ा सा जंगल भी आता था, तो उस रोज़ सोचता, अरे अभी तो धूप बहुत तेज़ है, मैं कैसे जाऊँगा, अरे आज तो बारिश हो रही है तो मैं कैसे जाऊँगा। इस तरीके से करके वो उसका टलता ही चला जा रहा था, टलता ही चला जा रहा था। एक दिन ऐसा आया कि उसका ट्रांसफ़र ऑर्डर्स आ गए। उसने कहा नहीं, मैंने सोचा था कि मैं उस मंदिर में दर्शन करने जाऊंगा तो मैं जाऊंगा। तो उसने ट्रांसफ़र मतलब ऑर्डर्स के पहले उसने क्या किया, एक दिन रात को दो बजे वो उठा और उसके पास एक उस समय एक लालटेन थी, उसने उस लालटेन को जलाया और वो निकला घर से बाहर। बाहर आया तो उसने देखा, उफ बाप रे, कितना बिल्कुल चारों तरफ कितना अंधकार हो रहा है। फिर भी उसने हिम्मत करके कदम आगे बढ़ाया और आगे बढ़ के उसने चलना शुरू किया। वो थोड़ी सी दूर और आगे गया तो उसको घबराहट शुरू हो गई। उसने कहा, मेरी लालटेन तो बहुत छोटी सी है और मुझे जाना दस किलोमीटर दूर है, तो मैं कैसे जाऊंगा। वो यही सोचने लगा। एक कदम आगे बढ़ाता, फिर सोचता कि नहीं मैं वापस घर ही चला जाता हूँ, मैं ऐसे करता हूँ, मैं सुबह जब सूर्य सूर्योदय हो जाएगा उसके बाद में मैं आ जाऊँगा, पर सूर्योदय हो जाएगा तो फिर गर्मी लगेगी। बस वो इसी ऊहा पोह में बैठ एक पत्थर के ऊपर बैठ गया और सोचता रहा, मैं कैसे करूँ कैसे करूँ। वो ये सब कुछ सोच ही रहा था, वो गणित लगा रहा था, वो गणित लगा रहा था, दस किलोमीटर दूर कैसे पहुँचूंगा, कैसे जाऊँगा। वो इस गणित में उलझ गया। वो जब बैठा हुआ था तो उसने पीछे से देखा एक बुड्ढे बाबा चले आ रहे हैं, उनके हाथ में एक दीपक था। जब बुड्ढे बाबा उसके निकट पहुंचे, उसने पूछा उनसे कि आप कहाँ जा रहे हैं, तो उन्होंने कहा मैं मंदिर जा रहा हूँ। बोले बाबा आपके हाथ में तो छोटा सा दीपक है, इस छोटे से दीपक को लेके आप मंदिर कैसे पहुंचेंगे? तो उन्होंने कहा देखो, जब मैं एक कदम आगे बढ़ाता हूँ तो मेरा दीपक भी एक कदम आगे बढ़ा देता है, तो इतने छोटे से दीपक को लेकर मैं दस मील तो क्या दस हजार मील भी जा सकता हूँ।
उठो उठो, तुम भी उठो, चलो मेरे साथ। तुम्हारी लालटेन तो मेरे से ज़्यादा अच्छी है। मेरी तो मेरा दीपक तो एक ही कदम दिखा रहा है, तुम्हारी लालटेन तो तीन कदम दिखा रही है। तो जब तुम एक कदम आगे बढ़ाओगे, तुम्हारी लालटेन की रोशनी तीन कदम तक आगे बढ़ जाएगी। तो दस किलोमीटर पहुँचना तुम्हारे लिए कोई मुश्किल काम नहीं है, दस मील तुम बहुत आराम से पहुँच जाओगे। दोस्तों, बस यही बात मैं आपको बताना चाह रही हूँ। ज़िंदगी के जो गणित हम लगाते हैं, वो काफ़ी दूर तक, काफ़ी लंबे चौड़े गणित ना लगाएँ। एकदम छोटा भी ना लें, पर कदम कदम आगे बढ़ाएँगे तो आपको मंजिल तक पहुँचना बहुत आसान हो जाएगा। पर यदि आप अपनी एक ज़िंदगी में और आप आज के यदि आज आप 20 साल के हैं और आपने 80 साल तक का गणित लगा लिया तो आप कभी भी आगे कदम नहीं बढ़ा सकेंगे। आप बीच रास्ते में ही डर के बैठ जाएँगे, जैसे कि वो युवक बैठ गया। अपनी ज़िंदगी का उसूल बनाइए, सोचिए ज़रूर, पर गणित इतना ही लगाइए जितना कि आप बिना डरे, बिना घबराए क्रॉस करें और अपनी मंजिल तक पहुँच जाएँ।
इसके साथ ही मैं आप लोगों से गुजारिश करती हूँ, मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। आपने सब्सक्राइब कर रखा है तो अपने दोस्तों से कहिए, अपने रिश्तेदारों से कहिए, मित्रों से कहिए कि मुझको सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स, आपके लाइक्स ही मुझे बताएंगे कि मैं किस तरीके के वीडियोस अपलोड करूँ। Okay, see you soon friends, bye.